लोग कहते हैं कि भारत देश में हमारी हिंदू संस्कृति में वर्ण व्यवस्था है, जाति पाति है। सो है, वर्ण वर्ण व्यवस्था है हमारे यहाँ, झगड़ा कराने के लिए नहीं है, धर्म पालन करने के लिए है। लेकिन जाति जन्मना है कि कर्मणा है, ये बहुत प्रश्न करते हैं लोग। तो संक्षेप में तो अभी हम आपको बता देते हैं, जिनको विस्तार से समझना हो हमारे पास आ जाना। जाति जन्मना ही होगी। एक उदाहरण बताते हैं जो स्मरण हुआ है, अभी याद आ गया है। आंख होगी जब संसार को देखोगे कि संसार होगा तब देखोगे? विचार करो। आंख होगी तभी ना देखोगे। आंख नहीं होगी तो सौ कुंटल सोना भी आपके पड़ा हो आपके सामने, तो उसका जो पीलापन है, उसकी जो तेजस्विता है, उसका दर्शन आप कर नहीं सकते हैं। तो रूप के संबंध में निर्दोष चक्षु ही प्रमाण है। किसी वस्तु के लिए प्रमाण चाहिए तो रूप के संबंध में निर्दोष चक्षु ही प्रमाण है। तो आंख होगी तभी आप देखोगे ना। तो जब आप जन्म लेंगे, जब जन्म लेंगे तभी तो कर्म करेंगे, तो जन्म कहाँ लेंगे? जिन माता पिता से हम जन्म लेंगे वही तो हमारी जाति होगी। जिन माता पिता से जन्म लेंगे वही हमारी जाति होगी। कर्म करने से हम श्रेष्ठ हो जाएंगे, ये बात सही स्वीकार है, बिल्कुल स्वीकार है। और ब्राह्मण भी अच्छा कर्म नहीं करेगा तो ब्राह्मण तो रहेगा, लेकिन उसका अपमान होगा, होता भी है समाज में। लेकिन जाति परिवर्तन नहीं किया जा सकता, बदला नहीं जा सकता। और ये जाति केवल मनुष्यों में ही नहीं है, वृक्षों की जाति है, पत्थरों की जाति है, जल की जाति है। महाराज जी प्रयाग में रहते हैं तो गंगा का जल और यमुना का जल दोनों जहाँ मिलते हैं, दोनों के कलर अलग-अलग हैं। उनका रंग, जल का रंग आपके सामने जाके देख लीजिए, किसने अलग-अलग किए। वो जाति है उनकी, स्वाभाविक जाति है, स्वाभाविक है। वृक्षों की जाति है, पशुओं की जाति है, भेदा पशुनाम, बहुत से उदाहरण दे सकते हैं। ये सब जातियां हैं। इसलिए हमारी जो परंपरा है, वर्णाश्रम जो व्यवस्था है, ब्रह्मचर्य आश्रम व्यवस्था है, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य व्यवस्था है, और जो आश्रम व्यवस्था है, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, और दूसरी व्यवस्था ब्रह्मचर्य और सीधे संन्यास, इन व्यवस्थाओं में विज्ञान है, इन व्यवस्थाओं में धर्म विज्ञान है। इनका पालन करने से हम अपने धर्म के स्वरूप को जानते हैं, मनुष्य होने के धर्म को हम उसमें पाते हैं, उसमें समाहित है, इसलिए हम धर्म का पालन करते हैं।